थी what to do and what not to do. I was totally bewildered, baffled कि what should I do now. And you can think the child who was nine years, uh, who was in ninth standard, what can he do, what could he do. Ninth से यहाँ आया तो जिस दिन मैं इलाहाबाद की धरती पर आया उस दिन मैं पहली बार रेलगाड़ी की यात्रा किया था और पहली बार घर छोड़ करके कहीं गया था। और मैं आपको बताऊं, उस दिन मैं अकेले ही घर से आया था। और उस समय मैं क्लास नाइन्थ का छात्र हुआ करता था, एक बच्चा ही था। बुलाने वाले ने बुला लिया, मेरे अभिभावक ने बुला लिया। ऊपर का ग्रहण कहिए, ऊपर का संयोग कहिए, क्या कहिए, कुछ शब्द नहीं आता है। लेकिन मैं ये अनुभव करता हूँ कि प्रकृति भी परीक्षा ले रही थी मेरी कि मैं यहाँ आया हूँ उसके लायक हूँ कि नहीं। घाव ऐसे था जिसकी दवा मिलने के बाद घाव का दर्द भूल गया।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है हरमीत। तो फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हमारे साथ एक सर मौजूद हैं। सर के बारे में हम जर्नी से जानना चाहते हैं, क्लास टेन से लेकर के अब तक, अब इनके बारे में कितना स्ट्रगल रहा अभी तक।
बहुत बहुत स्वागत है आपका इस विद्यार्थी की कुटिया में हरमित जी। और आप इस धन्यवाद के पात्र इसलिए भी हैं कि आप एक ऐसे विद्यार्थी को इंटरव्यू के लिए चुना है जो आज भी संघर्ष के दौर से गुजर रहा है। और इस तरह से आप ये कह सकते हैं कि अंतिम से सफलता उसको नहीं मिली है। और अभी तक तो इंटरव्यूअर्स यही करते हैं कि वो सफल व्यक्तियों का ही इंटरव्यू ज़्यादातर लेते हैं, लेकिन एक असफल व्यक्ति भी जो लगातार सफल होने के लिए प्रयासरत है, उसके संघर्ष को सुन करके जो प्रेरणा ली जा सकती है और संघर्ष के पथ पर जो कठिनाइयाँ आती है उनको दूर करने में हमें मदद मिलती है। तो इसलिए हमें समाज में ऐसे लोगों का भी इंटरव्यू लेना चाहिए जो लगातार संघर्ष कर रहे होते हैं, ताकि समाज में और भी लोग जो तैयारी कर रहे होते हैं, न केवल प्रतियोगी छात्र बल्कि जीवन के हर एक विधा से जुड़े हुए व्यक्ति जो लगातार संघर्ष कर रहे हैं, कोई व्यापार में संघर्ष कर रहा है, कोई अध्यापन में संघर्ष कर रहा है, कोई फिल्म इंडस्ट्री में जाने के लिए अपने आप को सिद्ध करने के लिए संघर्ष कर रहा है। तमाम प्रकार के विधाएँ हैं जिसमें संघर्ष संघर्ष हर जगह ज़रूरी है।
जी।
तो संघर्ष पथ पर चलते हुए पथिक का जो अनुभव होता है, उस व्यक्ति का जो अनुभव है जो मंजिल तक पहुंच गया है, थोड़ा अंतर तो ज़रूर आता है। मंजिल पर मंजिल पर जाने के बाद पथिक को लगता है कि सब कुछ सुनहरा था, हो सकता है कि घाव ऐसे था जिसकी दवा मिलने के बाद घाव का दर्द भूल गया हो। लेकिन मैं आपको बताऊं, घाव से जो पीड़ित व्यक्ति है, यानी कि लगातार जो संघर्ष को कर रहा है, संघर्ष कर रहा है, उस दौरान किन किन दवाइयों का प्रयोग करके अपने घाव के दर्द को कम कर रहा होता है, ये विचारणीय बात है।
मतलब कुछ इंट्रोडक्शन के बारे में जानना चाहते हैं। आपका एजुकेशन मतलब बैकग्राउंड क्या रहा अब तक, क्लास टेन से लेकर के अब तक आपकी जर्नी क्या रही?
देखिए, बात अगर बैकग्राउंड की करें तो मैं एक किसान बैकग्राउंड से आता हूँ।
जी।
मेरा नाम विनय यादव है, जिस जब मुझे लोग विनय प्रताप समदर्शी के नाम से ही जानते हैं। समदर्शी नाम के पीछे भी एक कारण है, एक घटना है। आपको मैं बता दूं कि मैं अपने क्लास का मॉनिटर हुआ करता था और समदर्शन यानी कि एक दृष्टि से सबको देखने वाला, ये दृष्टिकोण जो था हमारे बचपन से ही रहा।
जी।
जब मैं क्लास का मॉनिटर हुआ करता था, उदाहरण के लिए अगर एक छोटी सी ककड़ी भी अगर हमें मिलती थी तो अगर मेरे क्लास में 25 से 30 बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हमारे क्लासमेट्स हैं, तो उनके बीच में बांट देता था। तो मेरे टीचर्स मुझे समदर्शी कहते थे। तो ये सरनेम जो है आज सब लोग उसको लोकप्रिय बना दिया कि हाँ आप समदर्शी ही हो। तो मुझे भी अच्छा लगा और मुझे भी अच्छा लगता है कि समदृष्टिकोण की भावना रखें अपने अंदर और समदर्शी ही बनकर रहें। क्या रखा है यादव बनकर, सिंह बनकर के, त्रिपाठी शुक्ला बनकर रहने में, जो मज़ा है समदर्शी बनकर रहने में वो किसी और चीज़ में नहीं है। तो ये रहा। अब आप चूँकि बैकग्राउंड की बात की, एजुकेशनल बैकग्राउंड पर ही हम आते हैं, बाकी सब कृषक बैकग्राउंड का जो छात्र होता है उसकी क्या कहानी होती है, उसकी कहानी सबकी एक जैसी होती है कि क्या संघर्ष होते हैं। तो थोड़ा सा मैं एक प्रकाश डालूंगा कि मैं अपने पिताजी और माताजी का प्रथम पुत्र हूँ। जॉइंट फैमिली से आता हूँ। मुझे पढ़ाने में चाचा जी का भी सहयोग, मेरे बड़े पिताजी का भी सहयोग, मेरे छोटे चाचा जी का भी सहयोग, इवन कि मेरे छोटे भाई हैं उन लोगों का भी मोटिवेशन, उन लोगों का भी प्रेरणा, सब कुछ साथ आता है। मेरे मित्र हैं, पंकज जी हैं, बहुत सारे मित्र हैं हमारे, उन सबका सहयोग, सबका एक प्रेरणा हमारे जीवन में रही। मैं बात कर रहा हूँ सन 2009 की, जब मैं अपनी जन्मभूमि बलिया छोड़कर ज्ञान की नगरी, संगम नगरी, गंगा यमुना सरस्वती की तहजीब की धरा प्रयागराज में आता हूँ। पहले ये इलाहाबाद ही हुआ करता था, प्रयागराज अब हुआ।
जी।
हालांकि इसका इतिहास में प्रयागराज ही था, लेकिन फिर भी मैं वर्तमान की बात कर रहा हूँ। तो उस समय हमारे जो अभिभावक थे श्री रमेश यादव जी थे, आज भी हमारे अभिभावक वही हैं।
तो उन लोगों ने बताया हमें कि आप इलाहाबाद आओ और पढ़ाई लिखाई शुरू करो यहाँ पे। हालांकि आप लोगों का आशीर्वाद और समाज का आशीर्वाद रहा कि मैं ब्राइट स्टूडेंट था गांव से ही, तो मुझे भी ऐसा लगता था कि बलिया से हट करके हमें पढ़ाई लिखाई करनी चाहिए, इलाहाबाद या बनारस या कहीं जाना चाहिए। तो एट्थ तक तो मैंने वहीं पढ़ाई की बलिया में। यहाँ के संघर्ष है, यहाँ के जो संघर्ष पथ है उस पर चलने के लायक हूँ कि नहीं, ये टेस्ट, ये परीक्षा प्रकृति लेना चाहती थी कि जिस अभिभावक के बलबूते, जिस अभिभावक के भरोसे हम आए थे, उनका किसी कारणवश मोबाइल ऑफ थे। जिन जिन लोगों को मैं जानता था उस समय मोबाइल का भी दौर बहुत कम ही था, सबके पास मोबाइल हुआ नहीं करता था, मेरे पास भी नहीं था। मैं भी रेलवे स्टेशन से ही फ़ोन किया, सबकी मोबाइल ऑफ थी। मैं अपने अभिभावक, अपने चाचा श्री रमेश यादव जी के बातों से कई बार सुना था, पांडे पीसीओ, पांडे पीसीओ, जो आपके उधर ही है ब्लड बैंक के बगल में, अब नहीं है वो, पहले था वहीं पे, पांडे जी थे, उनका एक पीसीओ था। तो मैं किंग कर्तव्य विमूढ़ हो गया, क्या करूँ क्या न करूँ की स्थिति। तो इस तरीके की परिस्थिति में एक नाइन्थ का बच्चा क्या कर सकता है। मैं बैठा था, लेकिन मैं आज भी याद करता हूँ इस पल को कि मैं रोया नहीं था। इसलिए रोया नहीं था क्योंकि मैं खोया नहीं था, इसलिए खोया नहीं था क्योंकि मैं घर से अकेले ही निकला था। और जो घर से अकेले निकलता है ना, वो खोता नहीं है। खोता वो है जो किसी के साथ निकलता है और इसका साथ बिछड़ जाने के बाद वो खो जाता है। मैं सोचा कि ठीक है, कोई बात नहीं है, थोड़ी देर के बाद मोबाइल ऑन होगी, हो सकता है कहीं मीटिंग में होंगे, कहीं होंगे। आठ बज गए रात को, फिर भी मोबाइल उनकी ऑन नहीं हुई। और लोगों को भी मैं फ़ोन किया जो हमारे गांव के अभिभावक ही थे, उनका हमें सहयोग मिला है, आज भी मिलता रहता है, लेकिन किसी का मोबाइल ऑन नहीं हुआ। कारण कि पता चला कि उस मोहल्ले में लाइट काफ़ी देर से कटी थी। बाद में ये जाना आ कर के, हाँ, एक बच्चा के मन में जो आता है कि नेचुरली कि बुलाने वाले ने हमको बुला तो लिया, लेकिन ये क्या होता है बुला करके हम हम एक बच्चा जो सोच पाता है वो गांव की पृष्ठभूमि से आता है। तो तो बाद में मुझे पता चला कि हाँ, राजापुर जैसे कॉलोनी में लाइट तो दस दस घंटे तक कट जाती थी पहले। तो यही वजह था कि उनकी मोबाइल डिस्चार्ज थी सबकी। तो मैं पांडे पीसीओ पांडे पीसीओ सुना हुआ था, तो एक रिक्शे वाले से बोला, चार पांच रिक्शे वाले से बोला कि मुझे पांडे पीसीओ राजापुर जाना है। तो किसी को पता कहाँ, बाद में जाना कि वो पांडे पीसीओ इतना फेमस भी नहीं थी कि उसको हम एक रेफरेंस पॉइंट के रूप में यूज कर सके, एक लोकेशन के रूप में यूज कर सके। मैं बाद में जब याद करता था कि एक पांडे पीसीओ नाम का नाम बता करके आना बड़ा मुश्किल था, लेकिन वो रिक्शा वाला एक फरिश्ता बन करके आया। आज भी वही भावना है हमारे अंदर कि एक रिक्शे वाले को मैं आज भी अपना सारथी बोलता हूँ, क्योंकि पहली मंजिल तो मुझे ये था कि हम जिसके यहाँ आए हैं वहाँ तक पहुँच जाएँ हम। वहाँ तक पहुँचाने वाला व्यक्ति जो मुझे था इलाहाबाद से, मैं इलाहाबाद जंक्शन को इलाहाबाद ही मानता हूँ कि वो इलाहाबाद से हमको इलाहाबाद तक पहुँचाने वाला जो व्यक्ति था, इलाहाबाद से इलाहाबाद मैं बोल रहा हूँ, तो इलाहाबाद से इलाहाबाद तक पहुँचाने वाला वो रिक्शा वाला व्यक्ति था, जो आज भी जहाँ भी हो वो खुश रहे। उस व्यक्ति ने कहा कि हाँ मुझे पता है कि पांडे पीसीओ कहाँ है। जब वहाँ पर मैं गया तो मेरे चाचा जी थे वहाँ पर, खुशी हुई बच्चा को देख करके कि हाँ मेरे अभिभावक जिनके हम आए हैं वो यहीं हैं।
जी।
तो उन लोगों को भी ये लगा कि इतनी कम उम्र में इसका प्रेजेंस ऑफ माइंड इतना अच्छा है कि बात बात में ही दो तीन बात ही दो तीन बार ही चर्चा हुआ था कि पांडे पीसीओ होता है कोई इलाहाबाद में, और वहाँ पर मेरा प्रेजेंस ऑफ माइंड काम किया कि हाँ पांडे पीसीओ मैं लोकेशन के रूप में यूज किया और वहाँ मैं पहुँच गया। वहाँ आने के बाद एक सामान्य जो प्रतियोगी छात्र यहाँ के लोग किराया पर रूम लेते हैं, रूम लिए। रूम लेने के बाद अब संघर्ष शुरू होता है एडमिशन का, क्योंकि नाइन्थ में एडमिशन लेना था हमें और पढ़ना था इलाहाबाद का सबसे बढ़िया स्कूल में।
जी।
ये डिसीजन था मेरे पिताजी का भी, किसान होने के बाद भी वो no matter he is poor by his economic condition और wealth you can say, but he is very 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 rich by his heart, and the person who is rich by his heart cannot said to be poor by wealth. जो दिल का धनी है वो आर्थिक रूप से गरीब नहीं माना जा सकता है। तो मेरे पिताजी नो डाउट किसान हैं, तो हो सकता है कि आर्थिक रूप से, और भगवान के ऊपर वाले की मेहरबानी है, किसान ही हैं लेकिन सब कुछ है, भरा है।
जी।
तो उनका ये कहना था कि पढ़ना तो सबसे बढ़िया स्कूल में पढ़ना, वहाँ पे चाहे फीस कितना भी लग जाए। तो ये मन में था कि सबसे बढ़िया स्कूल में पढ़ना है। एडमिशन की जो डेट थी वो भी ओवर हो चुकी थी। तो मैंने अपने चाचा जी से बोला कि जो भी है सिफारिश लगा करके आप अपना किसी भी तरीके से एडमिशन फॉर्म लीजिए। तो उन्होंने कहा कि होगा कि नहीं होगा, एडमिशन टेस्ट निकाल पाओगे कि नहीं निकाल पाओगे। तो मैं वही कहता था बचपन में ही कि अगर मैं एडमिशन टेस्ट नहीं निकालूंगा तो एडमिशन ही नहीं लूँगा, मैं वापस चला जाऊँगा। क्योंकि जब एडमिशन टेस्ट नहीं निकाल पाया तो इसका मतलब कि एडमिशन लेने के लायक नहीं हूँ, तो फिर लायक नहीं हूँ तो फिर नालायक बन करके क्यों रहूँ यहाँ पे।
यस।
लेकिन ऊपर वाले की मेहरबानी, छत्तीस लोग इसमें टेस्ट दिए थे, सबसे बढ़िया नंबर मतलब टॉप हम ही किए थे। एडमिशन हुआ, वहाँ से शुरुआत हुई, पढ़ने लिखने लगा, सब कुछ ठीक रहा, टेंथ तक भी अच्छा रहा। ट्वेल्थ में मेरा रिजल्ट गड़बड़ हुआ। You can say कि अप टू टेंथ जो स्टूडेंट था, एक हीरो था, वो जीरो हो गया। कारण था साहित्य के प्रति रुझान।
जी।
इलेवन ट्वेल्थ में मेरे साहित्य के प्रति रुझान हो गया, कविताएँ लिखना, कहानियाँ लिखना, तो इन सब चीज़ों में मुझे रुचि आने लगी। वही ट्वेल्थ में ही ऑल इंडिया ऐसे कंपटीशन हुआ तो उसमें you know चार देशों का कोलाबोरेशन से अपना कंपटीशन ऑर्गेनाइज किया तो उसमें हम वर्ल्ड रैंक लाए उसमें और मोटिवेट हुए। तो ऐसे ऐसे करते हुए फिजिक्स, मैथ्स, केमिस्ट्री मुझे बेवफा लगने लगी। तो ट्वेल्थ का लड़का अगर है उसको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स बेवफा लगे तो जाहिर सी बात है कि आगे इनको ह्यूमैनिटीज़ से ही प्यार होना है, मतलब शादी इनकी ह्यूमैनिटीज़ से ही होनी है, यानी बीए करना है। ट्वेल्थ के बाद हम बीए शुरू कर दिए यहाँ पे इलाहाबाद विश्वविद्यालय से। उसके बाद इंग्लिश, डिफेंस, ज्योग्राफी लेकर पढ़ाई शुरू किया। चूँकि दबाव था कि सीबीएसई बोर्ड से पढ़े, महर्षि पतंजलि विद्या मंदिर गंगा गुरुकुलम यहाँ का बहुत बढ़िया स्कूल है, बहुत रेपुटेड स्कूल भी है। वहीं से ट्वेल्थ किया तो सब लोगों का दबाव था कि बीटेक करो, तो पिताजी का भी दबाव आने लगा कि बीटेक करो, सीबीएसई बोर्ड से पढ़े, अब एक सामान्य छात्र की तरह बीए करोगे तो ये अच्छा नहीं लगेगा। तो मैंने अपने पिताजी से, बहुत ही सरल स्वभाव के पिताजी हमारे हैं, मैंने भी बहुत सहजता और सरलता से अपनी बात को रखा। फ़ोन से बात नहीं हो पाती थी, डांटते थे कि बीटेक करो, सब लोग कह रहे हैं, आस पड़ोस सब लोग कह रहे हैं कि सीबीएसई बोर्ड से पढ़ने का क्या फ़ायदा। मैं जानता था कि मैं बीटेक करके एक अच्छा इंजीनियर नहीं बन सकता था। That's why I decided to be civil servant. तो उस समय मेरे पिताजी बोलने लगे कि सब लोग ऐसा कह रहे हैं, तो मैंने कहा कि देखिए पिताजी, ठेठ भाषा में आपको समझाऊं तो मैं अच्छा इंजीनियर नहीं बन सकता, और जिस तरीके की आपका समाज में रेपुटेशन है, एक अच्छे घर की लड़की से मेरी शादी हो जाएगी आप ही के रेपुटेशन के बदौलत। उससे होगा क्या कि जब वो आएगी तो उसका खर्चा चलाना मेरे लिए मुश्किल हो जाएगा, उसका सिंदूर नहीं खरीद पाऊँगा मैं, एक बेकार इंजीनियर बनूँगा। तो आप सोचिए कि जो एक पति अपनी पत्नी के लिए सिंदूर भी नहीं खरीदने की हैसियत में रहेगा, मैं एक बहुत बड़ा अतिशयोक्ति बोला था, लेकिन हालात वही होते अगर मैं इंजीनियर बनता, अच्छा इंजीनियर नहीं बन पाता, उनकी रेपुटेशन पे शादी अच्छे घर में होती, वो लड़की हमारे साथ रह नहीं पाती, उसके खर्चे में उठा नहीं पाता, क्योंकि एक अच्छा इंजीनियर न बनने का कारण क्या का परिणाम यही होता कि दस हज़ार पंद्रह हज़ार की नौकरी करने के लिए बेवश हो जाता मैं। तो हमने कहा कि मेरी इच्छा जहाँ है वहाँ हमें लगने दीजिए। तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय में मैंने एडमिशन लिया, शुरू कर दिया वहीं से तैयारी फर्स्ट ईयर से ही। हाँ, एक और बात बताऊँ, ट्वेल्थ की बात ये छूट रही थी। अपीयरिंग में ही मैं एनडीए क्रैक किया, एनडीए के एसएसबी भी क्रैक की, रिटेन एसएसबी सब क्रैक करने के बाद सब कुछ हो गया। री मेडिकल के लिए मुझे वज़न कम पड़ गया था मेरा, तो वज़न कम पड़ गया तो इक्कीस दिन का मुझे समय दिया गया, चार किलो वज़न बढ़ाना था। बहुत कम पतला था, अकेले रहना था, खाना बनाना खुद से ही, खुद ही सब कुछ करना, नाइन्थ से ट्वेल्थ तक सब कुछ अकेले ही किया हूँ।
अच्छा, मतलब जब से आप यहाँ पे रूम पे आए हुए हैं तब से आप अकेले कोई पार्टनरशिप में अभी तक आप नहीं रहे हैं?
नहीं, कोई पार्टनर नहीं रहा। पार्टनर तो जानते भी नहीं थे कि नाइन्थ से ट्वेल्थ तक कोई पार्टनर भी होता है, रूममेट भी होते हैं, ये नहीं जानता था। अकेले ही रहता था, अकेले ही खाना बनाता था, खाता था। एक साल हॉस्टल की लाइफ जिया इलाहाबाद विश्वविद्यालय में एडमिशन के बाद। वहाँ से फिर निकला तो फिर फैमिली मेम्बर्स ही मेरे छोटे भाई आ गए, मेरे चाचा जी आ गए, साथ में रह करके हम लोग पढ़ाई करने लगे। और पार्टनर के रूप में हमारे साथ कोई नहीं रहा। आज भी अगर हमारे साथ डॉक्टर साहब हैं, डॉक्टर पंकज जी जो पीएचडी कर रहे हैं, तो आज भी ये हमारे साथ रूममेट की तरह नहीं है और रूममेट की तरह शायद मैं रह भी ना पाऊँ।
हम्म।
वो मेरे परिवार के सदस्य के रूप में ही हैं, मेरे मित्र के, मेरे भाई के रूप में ही हैं।
जैसे आप बता रहे हैं कि हम अकेले रहते हैं, तो आपको अकेले खाना पीना बनाने में क्या नहीं लगता था कि नहीं खाना ना बनाए, हम बाहर से खाना खा ले, अकेले हैं, दो लोग होते तो और अच्छे से खाना बन के खा के कुछ उसे बातचीत करके तब कुछ किया जाए। और आदमी देखते हैं और जो इतने स्टूडेंट रहते हैं अकेले नहीं रह पाते, बोलते हैं मेरा मन नहीं लगेगा, तो आपको कैसा मन लगेगा, आप अकेले कैसे खाना पीना बना लेते थे आप?
बहुत अच्छा प्रश्न आपने किया। देखिए, अकेले इंसान या तो बहुत बड़ा विद्वान बन जाता है या तो बहुत बड़ा आलसी बन जाता है, और मैं आलसी ही बना। मैं अपनी बात बताऊं ऑनेस्टली स्पीकिंग कि मैं खाना बनाने में बहुत आलसी था, आज भी हूँ। पंकज भाई हमारे साथ नहीं रहते, अगर थोड़ा सा दबाव ना दे कि खाना बनाना है तो शायद मैं टाल जाता कि हाँ, पढ़ाई को लेकर के अकेले दुकेले का कोई फ़र्क नहीं पड़ता है अगर आप फोकस्ड हैं तो पढ़ाई को लेकर के डिस्टर्बेंस नहीं होती है।
हम्म।
खाना बनाने को लेकर के चीज़ें हो जाती हैं कि अकेले में दिक्कत होती है खाना बनाने में।
जी।
दूसरी बात कि जब रूममेट अपने मनपसंद का ना हो, अपने माइंड सेटअप का ना हो, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसे क्रिएट हो जाती हैं जिसको मैनेज करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, और वो चीज़ें हमें पढ़ाई लिखाई पे बहुत ज़्यादा बुरा असर डालने लगती है।
हम्म।
तो उस समय लगता है कि सिर्फ हम खाने के लिए ही आए हैं, पढ़ाई नहीं हो पा रही है। तो यही सब सोच थी हमारी कि पता नहीं रूममेट के साथ हमारा बन पाएगा कि नहीं बन पाएगा, वो मुझे समझ पाएगा कि नहीं समझ पाएगा। तो हम कभी ये तवज्जो नहीं दी अपने लाइफ में कि रूममेट होना चाहिए। हाँ, परिवार का हमारे साथ रहे हैं लोग, तो परिवार के साथ तो वैसे रूममेट वाला फंडा ही नहीं है।
हम्म।
एक आनंद पटेल नाम का लड़का रहा हमारे साथ, छोटा भाई है और बहुत प्यारा लड़का है। जिस तरीके से एक छोटा भाई होना चाहिए वैसा ही लड़का है, और वो लड़का आज भी मुझे बड़ा भाई ही मानता है। इवन कि मैं बताऊं आपको, मेरे यहाँ शादी विवाह पड़ता है ना तो मेरे साथ जाता है दस दिन पंद्रह दिन पहले वो इसलिए नहीं कि वो बहुत हमें मानता है, वो कहता है कि आपका परिवार मेरा परिवार है, मैं भी उसके परिवार को अपना परिवार मानता हूँ और उस तरीके की जिम्मेदारी वो भी निभाता है, मैं भी निभाता हूँ।
जी। यस।
तो एक लड़का रहा है और आज डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं, तो डॉक्टर साहब भी परिवार के सदस्य हुए, आनंद पटेल भी मेरे परिवार के सदस्य हुए।
जी।
तो इस तरीके से जीवन चलता रहा, आज भी चल रहा है। बात अगर वर्तमान पढ़ाई लिखाई की करूँ तो मैं बता रहा था एनडीए में सिलेक्शन की, तो एनडीए में जब सेलेक्ट हुआ तो चार किलो वज़न कम पड़ा।
जी।
खाने पीने में टाइम से वो हो नहीं पाता था, आओ तो कोचिंग जाओ, खुद से ही करना था।
हम्म।
छः बजे सात बजे तो स्कूल ही निकल जाते थे सुबह में हम। दुबले पतले थे, आज भी उस वही दिख रहा होगा, लेकिन आज दुबले पतले बने रहना ठीक है, उसके लिए बहुत मेहनत करना पड़ता है। लेकिन उस समय थे तो टाइम से न खाने की वजह से थे, और आज तो अब नेचुरली बन गया वैसा। तो हो नहीं पाया मेरा री मेडिकल भी मैं क्लियर नहीं कर पाया। तो बहुत एक तरह से एंग्जाइटी होने लगी थी कि पहली सीढ़ी हम चढ़े, अब गिर गए, लास्ट में जा कर के गिर गए, एसएसबी क्रैक करने के बाद हम गिर गए, बहुत सारी चीज़ें हुआ।
जी।
तो फिर सोचा कि अब चलते हैं आईएएस की तैयारी करते हैं। तैयारी शुरू कर दिया, लगातार C D S, N D A, F CAT, S S B देता रहा। तो बाद में हम फाइनली मेरिट से आउट हो गए, तो कभी कॉन्फ्रेंस आउट हो गए, इस तरीके की चीज़ें होती रही। निराशा,
सर जैसे कि आपके मन में आईएएस के कोई चीज़ की तैयारी करने के कैसे विचार आए, कहाँ से कोई मोटिवेशनल मिले कि नहीं हमें सिविल में ही अब जाना चाहिए अब तैयारी करनी चाहिए?
ये बहुत अच्छा प्या, अच्छा और प्यारा क्वेश्चन आपने पूछा कि हम आईएएस की तरफ क्यों आए। देखिए, एक बात बता रहे हैं आपको कि पहले मैं नहीं आना चाहता था इसमें, पहले मैं इसमें नहीं आना चाहता था। पहले ये था कि मुझे आईआईटी क्रैक करना है। Up to class tenth I was thinking to be a good engineer only. लेकिन इलेवेंथ में आया तो मैं देखा कि पीसीएम से, जैसा कि आपको बताया कि बेवफाई होने लगी, तो आप कुछ कह सकते हैं कि मेरे माहौल में, मेरे वातावरण में, मेरे साथ संगति में कुछ ऐसे लोग थे जिनसे मैं बहुत कुछ सीखा।
जी।
और मैं फास्ट लर्नर हूँ, मैं फास्ट लर्नर हूँ और डिसीजन मेकिंग में भी स्लो नहीं हूँ। डिसीजन मेकर भी फास्ट हूँ और फास्ट लर्नर भी हूँ, सीखता बहुत जल्दी हूँ, कुछ भी हो। तो मैं उस समय सीखा, इलेवेंथ में ही था कि पीसीएम से तो बेवफाई होने लगी है, अगर पीसीएम से बेवफाई हो जाएगी और शादी भी मुझे इसी से करना होगा तो रोज़ रोज़ मरना होगा, तो इसलिए शादी हम ह्यूमैनिटीज़ से करेंगे, यानी कि बीए एमए वाला कला वर्ग में आएंगे।
बीए वाले में से।
तो उस दौरान एक भूपेंद्र यादव जी थे, इटावा ज़िले के निवासी, इस समय तहसीलदार हैं वो।
हम्म।
वो सिविल सर्विसेज के बहुत अच्छे स्टूडेंट थे, सीनियर सिटीजन नहीं कह सकते उनको, सुनेंगे तो उनको बुरा लगेगा। बहुत ही सुपर्ब सीनियर थे, अंतिम प्रयास में चयनित हुए थे वो, 2011 में चयनित हुए थे। तो उनसे मैं खाना खाने के बाद रात को टहलता था उनके साथ छत पे, तो एनसीईआरटी पर तमाम प्रकार के एनसीईआरटी में जो टॉपिक्स होते थे, हिस्ट्री के, ज्योग्राफी के, इकोनॉमिक्स के, सोशल इश्यूज के, और वो फिलोसफी ऑप्शनल वाले थे, तो इन सारे प्रश्नों पर हम लोग बहुत ही गहराई से विचार करते थे और डिस्कस करते थे। वो अब अंतिम अटेम्प्ट उनका चलने वाला था उस समय, और मैं अभी क्लास टेंथ, हाँ उस समय क्लास टेंथ में था। तो वहाँ से मैं सोचा, और वो मोटिवेट भी करते थे कि तुम कर सकते हो। तो मैं कहा कि नहीं सर, हमको जाना है, कम से कम ए आई ट्रिपल ई तो निकालूंगा। उस समय ए आई ट्रिपल ई हुआ करता था, एन आई टी जिससे मिलता था। तो बोले कि इसको करने के बाद आना, कहे कि नहीं सर, हमको पैसा कमाना है, सीधा सा फंडा था। तो फिर मुझे जब लगने लगा कि मैं पीसीएम पढ़ नहीं पाऊँगा तो करूँगा क्या, तब मुझे सर की बातें याद आई। उस समय वो सेलेक्ट हो गए थे वो। तब मुझे याद आया कि सर जो कह रहे थे सही कह रहे थे। उसके बाद से मैं करियर लॉन्चर में अख्तर मलिक सर जो हिस्ट्री पढ़ाते हैं इस समय, उन और डी एन पांडे सर हैं, और एक मिश्रा सर थे, सत्येंद्र प्रताप सिंह थे जो हिस्ट्री वो एक, क्या पढ़ाते थे, इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी पढ़ाते थे वो, डी एन पांडे पॉलिटी और अख्तर मलिक सर हिस्ट्री पढ़ाते थे। तो इन लोगों के मार्गदर्शन में पढ़ना शुरू किया। ये लोग मुझे बहुत मोटिवेट किए, स्पेशल अटेंशन में किए। हो सकता है कि क्या देखा इन लोगों ने, आज भी हमें बहुत, उन लोगों को भी रिग्रेट फील होता है कि अभी तक तुम सेलेक्ट क्यों नहीं हुए। सारे टीचर्स का यही कहना है।
जी।
तो कुछ चीज़ें गलतियाँ हुई होंगी हमसे, अपनी गलतियाँ दिखती नहीं है ना।
जी।
तो इस तरीके से तैयारी करते करते इंटरव्यू दिए बीपीएससी का पहले अटेम्प्ट में। पहला इंटरव्यू वही था बिहार पीसीएस का, साठ से बासठ वाला पहला इंटरव्यू हमने दिया। उसमें भी अच्छा कि इक्यासी नंबर हमको इंटरव्यू में मिला था। आश्वस्त था कि हो जाऊंगा, नहीं हुआ। जितना दर्द एनडीए सीडीएस में असफलताओं के बाद होता था, उससे कई गुना दर्द हुआ कि अब मैं क्या करूं, now what should I do.
जी।
उसी समय मैं इंग्लिश से एमए में एडमिशन लिया था यहाँ पे, तो नहीं हुआ फाइनली उसमें सिलेक्शन। उस समय एमपी का भी एक मेंस लिखे, उसमें भी नहीं हुआ। तो फिर मैं सोचा कि अब क्या करूँगा, और सीनियर्स को देखा था कि इधर उधर घूम कर ट्यूशन पढ़ाते हुए जो सिलेक्शन के लिए अटेम्प्ट्स वगैरह सब ख़त्म हो गए हो जाते थे, तो ट्यूशन पढ़ाते हुए तो कहा कि मैं तो ये लाइफ नहीं जी पाऊँगा, फिर क्या करूँ। मैं एमए लिया था इंग्लिश से, छोड़ दिया, फिर एमबीए में एडमिशन लिया, मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन। उसको मैंने किया, अच्छे से किया।
फिर सोचता था यही कुछ नहीं तो एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट बनूंगा, चाहे पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन चाहे प्राइवेट एडमिनिस्ट्रेशन, निजी कंपनी में भी जा सकता हूँ, प्राइवेट कंपनीज में भी, तो रहूँगा तो ऑफिसर क्लास में ही। तो इसलिए एमबीए किया। एमबीए करने के बाद मन में आया कि बीएड भी करते हैं तो बीएड भी किया, इग्नू से पॉलिटिकल साइंस से एमए भी किया।
जी।
ये सब करने के दौरान ये सब करता रहा। तो मैं यही कहना चाहता हूँ, जो मेरे जैसे तमाम प्रकार के प्रतियोगी छात्र हैं, उन सबसे मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप कंपटीशन की रेस में आप अपनी एकेडमिक्स की चाबी को खोना मत। एकेडमिक अचीवमेंट्स आपके लिए चाबी के काम करती हैं और कंपटीशन की रेस पर आप चल रहे होते हैं। कई सारे ऐसे लड़के हैं, सीनियर्स भी हैं हमारे ऐसे हैं, जिन्होंने एकेडमिक्स पढ़ाई छोड़ करके totally they are dedicated to their competitive competitive exams only. But मेरा सजेशन नहीं तो मेरा एक सलाह है कि ये तरीका नहीं है तैयारी करने का। एकेडमिक्स पढ़ाई आपकी चलती रहनी चाहिए, आपको डिग्रीज लेती रहनी चाहिए, ले, लेते रहना चाहिए।
जी।
नो डाउट कि समाज वाले कहते हैं कि ये डिग्री ले लीजिए, वो डिग्री ले लीजिए, फिर भी आपको जॉब नहीं मिली। मत सोचिए आप, आप डिग्री नहीं लेंगे, आप एकेडमिक्स पढ़ाई नहीं करेंगे तो आप एलिजिबल ही कहाँ होंगे। आपकी अगर योग्यता पीएचडी की है, आपने पीएचडी नहीं किया है, आपकी योग्यता है पीएचडी करने की, आप पीएचडी जो किए हैं उनसे भी दस गुना ज़्यादा जानते हैं, क्या आप यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर बना बने बनाए जा सकते हैं?
नहीं।
नो। तो यहाँ डिग्री की महत्व है, आपको डिग्री लेते रहना चाहिए, आपको एकेडमिक्स पढ़ाई आपको नहीं रोकना चाहिए। मैंने यही गलती नहीं किया, एकेडमिक्स पढ़ाई जारी रखा और वेटिंग में इंग्लिश टीजीटी से सेलेक्ट भी हुआ, तो वेटिंग में हूँ अभी। बैड लक है।
सर जैसे आप इतने कई आप एग्ज़ाम दिए, उसमें कुछ दिक्कतें कुछ नंबरों से आप जैसे कि मेंस वगैरह कई चीज़ लिखे तो उसमें आपका नहीं हुआ कोई कोई एग्ज़ाम में, तो आपको काफ़ी दुखद हुआ। तो ऐसा कौन दोस्त का ऐसे कौन चीज़ मोटिवेशनल आपको इतना मोटिवेट की कि आप उस चीज़ को लेकर के चले, अभी तक उसको रुके नहीं हैं, ऐसे क्या चीज़ आपको मोटिवेट किया, इंस्पायर किया?
देखिए देखिए जब कभी भी देखिए होता क्या है ना कि हर मर्ज की दवा अलग होती है और डॉक्टर भी अलग होते हैं। जब कभी भी मैं पढ़ाई से रिलेटेड दिक्कतें आती थी तो डॉक्टर साहब हमारे पंकज भाई हैं जो बगल में ही बैठे हैं, उनसे मैं चर्चा करता था। कुछ चीज़ें होती है पर्सनल लाइफ से जुड़ी हुई, तो उसके लिए नहीं बताया कि हर मर्ज की दवा और हर मर्ज की डॉक्टर अलग अलग होते हैं। तो स्पेशली अगर मैं पढ़ाई की बात करूं, जब मैं सेलेक्ट नहीं हो पा रहा हूँ तो मन में आता है कि छोड़ दूँ, एमबीए किया हूँ, प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने लगूँ।
तो पंकज भाई भी बोलते हैं कि नहीं नहीं, प्रयास करिए, एक बार और करिए, एक बार और देखिए। तो इस तरीके से चीज़ें होती रहीं। बहुत कम नंबर से जो है कि सिलेक्शन रुकता रहा, यूपीएससी में भी, यूपी पीसीएस में भी, बिहार पीसीएस में भी, एनडीए, सीडीएस, एफ, कैट, सीपीएफ में। सीपीएफ में तो गया फिजिकल देने तो गोला ही नहीं फेंक पाया, उसका भी रिटर्न निकाला, तो सब किया। इसके बावजूद भी आज भी लगा हूँ। तो वर्तमान में अब एक जिद है, जैसा कि पंकज भाई का भाई है एक, और वो हमारा स्टूडेंट भी है, हम दोनों ने ही मिलकर उस बच्चे को पढ़ाया है। वो आज लेफ्टिनेंट की पासिंग आउट परेड की है ये उनतीस मई को। तो थोड़ा उसको देख करके भी हम लोग मोटिवेट करते हैं, मोटिवेट होते हैं कि वो हमारा सामने ही जन्म हुआ है, हम ही लोगों ने उसको पढ़ाया और गाइड किया, वो बन गया।
हम्म।
तो एक मन में मोटिवेशन मिलता है कि हम लोग भी जिस फील्ड में लगे हैं उस फील्ड में अच्छा कर सकते हैं।
हम्म।
और एक जिद है, अब कुछ लोगों को चैलेंज के रूप में भी हम लोगों ने स्वीकार किया हुआ है कि कम से कम बीस पच्चीस ठे ऑफिसर्स दो तीन सालों में तैयार करना है हमें, एनडीए सीडीएस वाले।
जी। तैयार करना है।
और इस मिशन पे हम काम कर भी रहे हैं। अभी मैं उस प्लेटफार्म का नाम नहीं लूँगा, लेकिन हम एक प्लेटफार्म अपना तलाश भी लिए हैं, जिस प्लेटफार्म के माध्यम से दो सालों में, आने वाले दो सालों में अगर कुछ भी, अगर प्रकृति का अगर कुछ घटनाएँ न घटी हमारे साथ, तो बीस पच्चीस ऑफिसर्स एनडीए सीडीएस मिला करके मतलब डिफेंस के तीनों विंग में मैं भेजूँगा।
हम्म। जी। जी।
ये मेरा संकल्प है, शुरुआत हो गई है।
जी।
ये मैं चैलेंज के रूप में स्वीकार किया हूँ और किसी को दिखा करके अपने आप को प्रूव भी करना है हमें।
सर जैसे आपने जीत की बात की, सर आपके भी मन में जीत है कि नहीं हमें सिविल में कोई सर्वेंट मतलब बन के ही एक जॉब लेके ही हमें छोड़ना है, जीना है तो सिविल के लिए, मरना है तो सिविल के लिए। क्या आपने ऐसा भी कोई चीज़ था लाइक मन में विचार बनाए हैं आप?
देखिए, जिद्दी होना हमेशा गलत नहीं है और जिद्दी होना हमेशा सही नहीं है।
जी।
जिद होना चाहिए और जिद्दी नहीं भी होना चाहिए। देश काल परिस्थिति के हिसाब से अपने लक्ष्य को, हालांकि लोग कहते हैं ना कि एक लक्ष्य पर टिके रहिए, ये समय कोई और था, बी ऑप्शन आपका रेडी रहना चाहिए। मैंने इतने सारे अपने सीनियर्स को देखा है हताश होते हुए और टूटते हुए, यही इलाहाबाद की धरती में दधीची की तरह तैयारी करते हुए, और इसी इलाहाबाद की धरती में गल गए।
जी।
कितने गल गए, मतलब कि समझ रहे हैं ना, नहीं गए, वापस नहीं गए, यहीं पे ख़त्म हो गए।
छोड़ के चले गए पढ़ते पढ़ते।
पढ़ते पढ़ते यहीं ख़त्म हो गए, किसी बीमारी से ख़त्म हो गए, तो किसी मेंटल डिस्टर्बेंस की वजह से सुसाइड कर लिए, तमाम प्रकार की चीज़ें कर लिए, यहीं गल गए।
हम्म।
अच्छे अच्छे स्कॉलर्स, अच्छे अच्छे सीनियर्स मेरे, कई सीनियर्स को तो मोटिवेट करके मैंने बचाया भी।
अठारह में एक लोग थे जिनका इंटरव्यू में नहीं हो पाया था, वो डिमोटिवेट हो गए, वो भी सुसाइड कर लिए। दूसरे लड़के थे, वो उनको तो हम कैसे कैसे गाइड करके हमने बचाया उनको। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि अच्छे स्कॉलर्स इसमें चले गए जीत के वजह से कि खाएगा घास, ये खाएगा ये शेर तो घास नहीं खाएगा, ये मांस ही खाएगा, ये अच्छी चीज़ है। लेकिन देश काल परिस्थिति के हिसाब से आप अपने आप को अगर डिप्लोमेटिक तरीके से शिफ्ट भी कर लेते हैं ना, तो ये उससे भी अच्छी चीज़ है। तो सफलता को उसी आधार पर ना आंकिए जो आपने टारगेट तय कर रखा है। Success is a broad term and success should be judged with the broad vision. जो चूँकि ये ब्रॉड है ना, तो ब्रॉड विजन से ही अब ये कहें आपकी आपका टारगेट आईएएस है, तो आईएएस बन गए तो आप सफल हो गए, ठीक है।
जी।
तो अब आप ये सोचें कि फलाना व्यक्ति भी आईएएस बन जाता है तभी वो सफल होगा, तो ये पैरामीटर सही नहीं है ना। सक्सेस तो अलग-अलग चीज़ें हैं, ब्रॉड है ना।
जी।
तो सक्सेस को एक पैरामीटर पर नहीं आंकिए आप। इंटरप्रेनर बन जाता है, बहुत अच्छा सा उद्यमी बन जाता है तो भी तो सक्सेस है।
हम्म।
तो हम अगर उधर भी कर सकते हैं अच्छा, तो बी प्लान हमारा रेडी रहना चाहिए। बी प्लान से हम मोटिवेटेड फील करते हैं। आज आपने देखा होगा कि डॉक्टर्स और इंजीनियर्स बहुतायत की संख्या में आईएएस बन रहे हैं। प्रॉपर आईएएस की मैं अगर बात करूं तो सबसे ज़्यादा वही क्या सब वही बन ही रहे हैं। वजह जानते हैं? उनका बी प्लान रेडी है। जो एमबीबीएस किया है वो upsc के एग्ज़ाम में बैठता है तो यह सोच करके बैठता है कि सेलेक्ट हो जाऊंगा तो ठीक है, अदरवाइज मैं डॉक्टर तो हूँ।
हम्म। हम्म।
आईआईटीएन से ही सोचता है सेलेक्ट हो जाऊंगा तो ठीक है। तो in such circumstances we can say their B plans work as catalyst, work as motivator. तो आपका बी प्लान जो है कैटालिस्ट और मोटिवेटर के रूप में काम करता है। कब? जब आपका बी प्लान रेडी रहता है तब। तो मैंने एमबीए अपने बी प्लान के रूप में तैयार किया।
जी।
बाकी टीचिंग स्किल है तो टीचिंग को मैंने बी प्लान के रूप में किया कि अगर नहीं बन पाऊँगा तो कोचिंग, कोचिंग अपनी खोलेंगे या फिर किसी और के प्लेटफॉर्म पर पढ़ाएंगे, ये अलग विषय है। लेकिन अब आप खुद सोचिए कि जो बंदा पूरी लाइफ अपनी जो क्रूशियल पीरियड होता है लाइफ का, तीस साल, बत्तीस साल, पैंतीस साल के पहले तक का, वो तैयारी में दे देता है तो किस काम का आएगा वो? समाज के लिए किस काम में आएगा वो? कोचिंग चलाएगा, अपने ज्ञान का, अपने अनुभव को साझा करके नहीं बन पाया तो बनाएगा।
हम्म।
और जितने भी आईएएस टीचर्स हैं, कुछ को छोड़ दें जो उन्होंने नौकरी छोड़ करके आईएएस की, पीसीएस की, आईआरएस की तैयारी करवा रहे हैं, उनकी बात अगर छोड़ दें तो नाइन्टी परसेंट तो फेल्योर्स ही हैं जो हमें टीचर्स के रूप में पढ़ा रहे हैं।
तैयारी करवा रहे हैं। हम्म।
वो तैयारी करते थे, नहीं हुआ तो पढ़ा रहे हैं।
तो failures and success both are broad, it depends upon you in which sense you are taking all those all the two terms. इन दोनों टर्म्स को आप किस सेंस में आप ले रहे होते हैं, ये आप पर निर्भर करता है। बाकी ये दोनों टर्म ब्रॉड हैं और इनको जज करने का भी जो विजन है, दृष्टिकोण है, ब्रॉड होना चाहिए।
जी।
तो मैं तो यही कहना चाहूँगा कि आप सक्सेस को जज न करें, फेल्योर्स को जज न करें, इनका एनालिसिस करें। Judgement and analysis both are different process. तो एनालिसिस आप करेंगे तो आपको ये पता चलेगा कि फलाना व्यक्ति अगर सक्सेस है तो किस रास्ते से चलकर सक्सेस हुआ है।
जी।
जज करेंगे आप तो ये कह देंगे सीधे से, जैसे जज सुनाता है जजमेंट तो सबको सुन करके कहता है कि this person should be hanged till death, this is judgement.
हम्म।
जज ये कहे कि इसको मृत्यु तक इसको लटका दो, मतलब फांसी की सज़ा, ये जजमेंट है।
हम्म।
लेकिन क्यों, कैसे, किस सरकमस्टांस में, किस कानून के तहत, ये एनालिसिस वकील साहब करते हैं। तो be an advocate only, don't try to be जज। जज न बने आप, एडवोकेट बनकर रहें, मज़ा है इसमें।
हम्म।
एडवोकेट बनकर रहेंगे तो एनालिसिस करेंगे, जज बनेंगे तो वन लाइन में जजमेंट देंगे, एंड वन लाइन की जो जजमेंट होती है ना, बहुत वन वे डायरेक्शन होता है इसका, एनालिसिस का नहीं होता है।
जी।
मैं ये नहीं कह रहा कि जजेज जो होते हैं गलत डिसीजन देते हैं, नहीं, मैं न्यायपालिका पर प्रश्न नहीं उठा रहा हूँ, मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ कि हमें एडवोकेट बन के रहना चाहिए, एनालिसिस करेंगे।
जी।
और सिविल सर्विसेज ही नहीं, किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे होते हैं तो आपको एनालिसिस करने की ज़रूरत है। फेलोर हुए तो क्यों हुए, इसका एनालिसिस करें, जजमेंट ना दीजिए एक ही लाइन में, अरे ये तो ये कर लिया वो कर लिया, इसके साथ जातिवाद हो गया, आरक्षण का ये आरक्षण कारण बन गया, तो बोर्ड ने जातिवाद कर दिया, ये आप स्टेटमेंट दे करके जजमेंट ना सुनाएं, आप एनालिसिस करें, आपके साथ आपने क्या किया, तो एनालिसिस में आएगा कुछ ना कुछ चीज़ें कि कुछ वीकनेस आपकी तरफ से रही होंगी, कुछ चीज़ें सरकमस्टांसेस क्रिएट की होंगी नेचर ने, जो आपके लिए कुछ भी कर सकते हैं।
जी। सर जैसे कि आपने देखी बहुत अच्छा आपने अपना रिव्यू दिया जर्नी के बारे में, अपना इंट्रोडक्शन दिया। तो हम इससे कि और जो बच्चे, जो स्टूडेंट, जो भाई साहब जो इस तैयारी करने इलाहाबाद प्रयागराज में आना चाहते हैं सिविल सर्विस के लिए, तो किन किन कठिनाई का उनको सामना करना पड़ेगा, कितना उनका रूम रेंट खर्चा हो जाएगा, क्या यहाँ आना चाहिए, तैयारी कर जाएंगे, कौन सी कोचिंग यहाँ आकर के ज्वाइन करें, या फिर मुखर्जी नगर के लिए जाएँ, दिल्ली जाएँ, तो उनके बारे में आप कुछ कहना चाहें तो आप उनके लिए कुछ एस दे सकते हैं सर।
बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये आपका। देखिए, सबसे बड़ी बात मैं ये बताऊँ आपको कि जो लोग कहते हैं, जो सेलेक्ट हो जाते हैं कि उनको किसी कोचिंग का हेल्प नहीं मिला, कोचिंग की ज़रूरत नहीं है, तो मैं तो ये इन सब बातों को सिरे से खारिज करता हूँ। ठीक है।
ये सब झूठी बातें हैं, मतलब कि बिना कोचिंग किए ऐसा संभवतः नहीं है, बिना गाइडेंस किए कोई दिशा दिए कोई मतलब जो सिविल सर्विस में आना चाहते हैं कोचिंग उनको करनी ही पड़ेगी, अपने सेल्फ स्टडी से बहुत मुश्किल ही कह सकते हैं इसके।
देखिए, सेल्फ स्टडी तो आप कोचिंग कर रहे होते हैं तब भी करते हैं।
हम्म।
अब नए ज़माने में सेल्फ स्टडी को लोग जानते हैं किस तरीके से परिभाषित करते हैं। सेल्फ स्टडी मीन्स कि you are not attending any coaching institute. भैया ये सेल्फ स्टडी और कोचिंग इंस्टीट्यूट का कॉम्बिनेशन है। सेल्फ स्टडी आप कब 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 नहीं कर रहे होते हैं। आप कोचिंग से आए घर पे तो आपका टीचर घर पे तो आते नहीं हैं, सेल्फ स्टडी हो ही गया ना।
जी। नहीं, सेल्फ स्टडी हो गया वो।
तो आप सेल्फ स्टडी को कोचिंग इंस्टीट्यूट से डिटैच करके, डिटैच करके काट दीजिए उसको, डिटैच करके ना परिभाषित करें।
हम्म। हम्म।
Self study and coaching institute both are same, और दोनों की इम्पोर्टेंस है। मैं कोचिंग के इम्पोर्टेंस नहीं बढ़ा रहा हूँ इससे और सेल्फ स्टडी को अंडर एस्टिमेट नहीं कर रहा हूँ। तो ये सब चीज़ें हैं।
हम्म।
तो आपको कहीं ना कहीं ये करना होगा कि कोचिंग इंस्टीट्यूट और जो गाइड हैं आपके, जो मेंटर्स हैं, उनका रहना आपके लाइफ में बहुत ज़रूरी है। जैसे कि मैं अपनी बात बताऊं, मैं जिन जिन टीचर्स के सानिध्य में पढ़ाई किया हूँ, उनका कुछ का तो नाम मैंने लिया भी।
जी।
एक टीचर ऐसे हैं जिनका मेरी सफलता में, अगर मैं सफल हो जाता हूँ सिविल सर्विसेज में, आज तो मैं जहाँ हूँ वहाँ हूँ ही, रोजी रोटी चल ही रही है अपना।
जी।